सेनिटाइजर कोरोना से पहले तक अमुमन हम इसे तभी इस्थिमाल करते थे जब कभी हॉस्पिटल में किसी मरीज की देखभाल के लिए जाते थे अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कोविट के दौर में लोग सेनिटाइजर को साबून से ज्यादे इस्थिमाल कर रहे हैं सेनिटाइजर का बेसिक कॉंसेट किसी सतह को स्टेरिलाइजड करना होता है सेनिटाइजर किसी भी सतह को वाइरस, बैक्टिरिया, फंगस जैसी चीजों से फ्री कर देता है यहां तक डिन, आरेंज जैसी बेहत बारिक चीजें भी साफ हो जाती हैं यह एलकोहल बेस्ड और एंटी बैक्टिरियल यानी दो तरह के होते हैं एलकोहल बेस्ड सैनिटाइजर कोविड में ज्यादा कारगर हैं लेकिन माइक्रो बैक्टिरियल एक्सपर्ट्स ऐसा बिल्कुल नहीं करने की सरहा देते हैं सेनिटाइजर की तुलना में साबून से हाथ धुना ज्यादा बहतर है सेनिटाइजर का इस्तिमाद तभी करें जब आपके पास हाथ धुने का विकल्पना हो लॉंग टर्म में इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं जो सेल्स के फंक्शन्स को प्रभावित कर सकते हैं सेनिडाइजर को हाथ में रगड़ने के तुरंत बाद हाथ को मुह, नाक, आख को नचुए इससे साइड इफेक्ट का खत्रा रहता है